नमस्गार आप सभी का बहुत स्वागत है टीवी नाइन भारत वर्ष के इस अड़ी स्पेशल में देखे एक लंबे लोकसभा चुनाओं के बाद आज आखिरकार सात्वे चरन का आखरी चरन का प्रचार भी थम चुका है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की सीट वारा नसी इसी चरन में आती है जो अब जा रहे है करन्या कुमारी उस जगा पर साधना करने जहां कभी स्वामी विवेका नंद ने ध्यान लगाया था वो वहां से राष्ट्रिय एकता का संदेश देंगे हलाकि विपक्ष इसे आध्यात्मिक नहीं वोट साधना कह रहा है तो आज अ आपको इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है इस वक्त मैं लखनो में हूँ लखनो में इसी पर मैं बात करूंगा मैं रसाथ तमाम पार्टियों के मेमान है लेकिन पहले ये बड़ी खबर आपको बता दू प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी कन्या कुमारी पहुंच चुके वगवान शिप की आराधना की थी, उस गुफा में साथना की थी जिसकी त समेरे आपने भी देखि होगी आज वो उस रॉक पर जहां पर विवेका न ध्यान रत हुए थे जहां उन्होंने साथना की थी, वहां पर वो पहुंचेंगे, देखे, प्रधान मंत्री विवेकानन मेमोरियल पर साधना करेंगे पिया मोदी कन्या कुमारी पहुंच चुके हैं काशी से कन्या कुमारी तक हमारी ये मेगा कवरेज लगातार जारी है और इस कवरेज में हम आप से बात करेंगे इस मुद्दे पर देखें मेरे साथ इस पर बात करने के लिए मेरे दो सयोगी भी हैं मेरे साथ विपिन और सुरभी दोनों कन्या कुमारी से जुड़े हुए हैं उनसे हम बात करेंगे लेकिन मैं आपको एक बार बता दूँ कि लखनौ में इस वक्त क्या महौल है जरा दिखा दीजे कैमरा यहां पर घुमा दीजे यहां पर लखनौ की जन लखनौ वालों का देखिए अब जल्दी से मैं लखनौ आओं लखनौ में मेरे साथ कौन कान पैनलिस्ट इन पर बात करूं पहले जल्दी से विपिन के पास जाता हूं विपिन प्रदान मंत्री पहुंच चुके हैं बताईए इस वक्त क्या अपडेट है देखिए प्रदान मंत्री यहाँ पर पहुंच चुके हैं थोड़ी दिर पहले तीन हिलिकाप्टर से उनका काफला गौरव यहाँ पर लैंड किया है और इसके बाद वो गेस्ट हाउस गया है और इसके बाद यहाँ अमन मंदिर जो कहा जाता है या फिर उसको पारवती बहुत पौराणिक मंदिर है और हर आने वाला तीर्थ यहाँ पर दर्शनार्थी हो वो इस मंदिर में जरूर जाता है तो पहले सबसे पहले उस मंदर में जाएंगे देश के पधारमत्री नरेंद्र मोदी और उसके बाद सीधे वो चले जाएंगे विवेका नंद रॉक प बढ़ा सवाल ये है कि प्रदान मंत्री के इस दौरे का बहुत जादा विरोध हो रहा है कई राजजर्टिक दलर से हैं जिनके पेट पे दर्थ हो गया है और वो कोई मैं उसे पर बात करूँगा मैं वहाँ पर आऊंगा आपके साथ लोगों से भी बात करूँगा और येकिन सुर्भी के पास चलते हैं सुर्भी प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी के खिलाफ चुनाव आयोक चलागे आए विपक्श उसपर भी हम बात करेंगे लेकिन justonda जल्डी से प्रधान-मंत्री के इस कारिकरम का उद्देश बता दीजे क्या उद्देश है कि इस कारिकरम का प्रधान-मंत्री कर्ण्याकुमारी गय यह क्यों है जिन्होंने बड़े सरल चब्दों में ये बता दिया कि ओदेशे आप पॉलिटिकल लिहाज से मत देखे ओदेशे इस लिहाज से देखे कि प्रधान मंतरी किस तरीके से ऐसे धार्मिक स्थलों को जोडते है और हम बहुत गर्व महसूस करते हैं कि हमारे देश के प्रधान spiritually लोगों को connect करने की कोशिश करते है और spiritually उनका वो connection जो है वो कई सालों से हम देख रहे हैं तो आज कुछ नया नहीं है लेकिन connection में उनकी मौझूदगी को लेकर मैं जानती हूँ हम पानलिस से चर्चा जरूर करेंगे लेकिन उससे पहले सीधी तस्वीरे भी दिखा देती है क्योंकि दक्षिन के जिस छोर पर इस वक्त मैं मौझूद हूँ समुद्र की तस्वीरे तो लगातार हम दिखा ही रहे है किस तरीके से यहाँ पर मिलन होता है लेकिन वो खास तस्वीर में आपको दिखाना चाओंगे इन तेस लहरों के बीच में क्योंकि ये वो मंदिर है जहाँ पर प्रधान मंतरी अपसे थोड़ी देर में आपको दर्शन करते वे नजर आएंगे और बहुत एतेहासिक मंदिर है ये 3000 साल पूराना और इसका भी दक्षिन के लोगों के बीच बहुत बड़ा संदेश जाता है गौरव लेकिन और साथी दो मेहतपून जगा जो मैं आपको यहाँ पर दिखा रही हूँ क्योंकि अपसे थोड़ी देर में आप देखेंगे कि किस तरीके से यही पर विवेकानंद रॉक पे वहाँ पर प्रधान मंतरी मेडिटेट करते नजर आएंगे लेकिन कल दुपहर की वो त थंडी थंडी हवा जो आप और जिसका आनंद आप और विपिन उठा रहे हैं लखनौ में उत्तर भारत में इस वक्त बहुत गर्मी पढ़ रही है इस वक्त 42 डिग्री टेंपरेचर में लखनौ में लोग बैठे हैं तो आप समझ सकते हैं TV9 की लोग प्रता और TV9 से लोगो प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त अमन मंदिर में पूजा आर्चन कर रहे हैं उनकी तस्वीरे आ रहे हैं वो तस्वीरे लगातार यहां पर चलती रहेंगी लेकिन विपक्ष इसकी खिलाफत कर रहा है मनोज भाई शुरुवात आप से क्या दिक्कत है प्रदान म है किसी चीज से अरे प्रचार तो करा रहे था तीन महिने से आखिर क्या कमी रहे गई थी क्या क्मी रहए गई कि तीन महिने का परचार करके जी नहीं भणा और अंतिम-चरण का जो उट पढ़ना है पहली तारीख natuurlijk और उफिर चले गए एक कैमरे की बीमारी के तहट कैमरे के सामने अब मैं तो यही कह रहा हूं कि इतने दिन से कैमरा आपके साथ नहीं था एक बात लेकिन मज़ेदार बात आपने अपने ओपनिंग रिमार्क्स में कही कि 19 में जब बीजेपी बड़ी उचाईयों पे थी तो मोधी जी केदार आने वाली अचा देखे तस्वीर आने लग गई हैं मुझे जाना पड़ेगा उन्हें तस्वीरों पर प्रदान मंत्री नरेंद मोधी कन्या कुमारी पहुंचे हुए हैं गेस्ट हाउस में पहुंचे थे और वो अम्मन मंद्री की तरफ देखे उनकी तस्वीर आने लग ग हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत जादा ध्याद्यात्मिक है प्रदान मंत्री नरेंद R Mohdworks किसी मंदिर में जाते हैं तो पूरे विधी विधान के दिखाते हैं और भार्तियों को ये बताते हैं कि हमारी संस्कृति का एक हिस्सा तमिलाडू भी दक्षण भी है तो बहुत सारे लोग आप देख सकते हैं यहां पर इस वक्त यहां पर लगतार आ रहे हैं और सब बेर को एक जलक भी चाहिए और पिधार मंतर इस वक्त पहुंच चुकर हैं अमद मंदर में और अमदर में पूजा अर्चना शुडू हो चुकी तो आप लोग को नहीं दोबल मेनिति हो गए एक तरब धारमंत्री भेहा और घूमने का घूमना भी हो गया फ-, कुछ लोग के रहे हैं कि मोधी जी ऐहां ध्यानर लगाने गए हैं तो इसका राजनत्तिक फैयदा लेने के लिए और लोगों आप लोगों से बात करिए इस एक यहां पर बात करनी चाहिए विपन मैं आता हूँ आपके पास दिखाते रहेंगे तस्वीरे पृधान मंत्री की अमन मंद्री के अंदी काको ढिए अन्द चार जून को गहराई में जाएगी उच्छामें जाएंगे यह पता चल आपके उपद देखिए जिन लोगों को मंदिर जाने में प्रॉबलम है जिन लोगों ने आज तक हर धार्मी कस्थल जाने का प्रधान मंत्री जी का विरोध किया है उनकी सुभाव को उनकी बात को आप समझ सकते हैं लेकिन यह वही लोग है जो मुखतार अंसारी की कबर पे फूल चड़ाने गाजीपुर जाते हैं जो माफियाओं की कबर पे चले जाते हैं यह राहूल गांदी यह बाबर की मजार पे चले जाएंगे लेकिन राम मंदिर नहीं जाएंगे यह वैसे लोग हैं लोग तो इनको अधन थापने वाला यह चार तो देखेंगे बाबा बताइए मंदिर जा रहे हैं मंदिर जाने में कोई दिक्कत नहीए उनका मकसद क्या है उनके यात्रा की पवित्रता क्या है यह अस्पष्ट होना चाहिए आज वो राजनेतिक यात्रा पर गये हैं राजनीतिक यात्रा पर गये हैं बलिए इधर बोली और बोली खड़े होई भी यह लोग कैसे मंदिर जाएंगे जब मंदिर जाने बिरोद करते संसर्द में काला कपड़ा पाहिं गये थे लो क्यों क स्वाल भारती जनत्रा पार्टी के प्रवक्ता साशाहां नहीं जाता है संतन धर्म से बिलॉंग करन में करने वाले करोड़ों लोग Evans 140 करोड का देस है और कुछ चंद लोग सनातन धर्म से बिलॉंग नहीं करते हैं बाकी सारे लोग सनातन धर्म से लॉंग करते कि ≠ तो जल्दी बोलो एक लाइन में बिल्कुल बोलेंगे आप टाइम देंगे बोलेंगे टाइम नहीं बोलो जल्दी सनातन धर्म का ठेका केवल नरेंदर मोदी जी ने रखा है सनातन धर्म की बिवस्था के अनुसार अगर धर्म की बिवस्था के अनुसार सनातन धर्म में अग ऐस्वर के बाद किसी का स्थान आता है तो आज शंक्रा जारे जी का आता है और उन आज शंकराइजी के बाद में जोंक önडी कर पीठो पता है और उपड़ा और कुछ bond बोलेगा खड़े हो यह था जिए आप कास्मीर मेरे एक हासा हुआ है अगर इनको जाना ही था तो मुझे लगता मंदी से पहले वहां जाते तो ज़्यादा अच्छा हो ठीक है और कुछ अब या खड़े हो बोलो था पर वो ज़ाते हैं उनका प्रस्नल मेंटर है यह उसके लिए यह यह करह नितिक canary हो जाते हैं जाते हैं हुआ आपस देश्यलाई नहीं आपस में लडाई नहीं नए आपस में लडाई नहीं आप अच्छा दोस्त्राइए अब हो एक तो ुक् 2021 सबसे बड़ा को काम है और आप वहां से माइक हटा लिए चार महां चार संथ चार संक्राचार लगातार मना करते रहें कि आधा दूरा मंदिर ना करिए करने का एक बात पहले बदा दू माइक में किसी के सामने इस नहीं अटा था लेकिन इतना लंबा नहीं बोल सकते जिसको बोलना है चंद शब्दों में अपनी बात बोली है जैसे आप बोल रहे हैं ठीक है और बोलो कौन बोलेगा चल्दी ये बात बोलना चाहता हूं कि इस समय देश में जो जुलंत मुद्दा है बेरोजगारी का है नौकरी का है लोगों को ना भेरोजगारी मिल दूर हो रही हैं अब मोधी ची ने जो कितनी गोसना की पहले सरकार में कि हम इतने लाख लोगों को रोजगार देंगे इस पर नहीं बोल रोहित जवाब दीजे आप मंदिर जा रहे हैं आपकी गडबंदन के नेता लेकिन यह कह रहे हैं बिरोजगारी पर बात नहीं करते कौन करेगा बात विपक्ष को करनी चाहिए ना मुद्दों की मुद्दों पर दवाल बूशना है नहीं हम तो करेंगे ही हम तो जिम्मेदार हैं अगर कोई भी समस्या है तो उसको हल करने की जिम्मेदारी होती है सरकार की और विपक्ष का काम होता है कि हर मुद्दे को आप सर श्राइट को अपने आपने श्रयूं चाने के लिए इस्तेमाल करना जसी सरद्ध करने लिए उसको आज दुख होगा ही कि मंदिर क्यों जाने का विरोध करते हैं कि मैं तो सिंपल और साधारण शब्दों में कहना चाहूंगी कि जो आपके दर्शक है वो इस बार जब वोट डालने जाएंगे तो किसको दर्शन करके जाएंगे राहूल गान्दी जी ने जहां से यात्रा स्टार्ड की थी वो कन्या कुमारी ही था और आज जब मौधी जी वहां पर जा रहे हैं तो वो अपनी राजनेती का अंत करने जा रहे हैं और हकीकत यह हैं कि मैं तो इस पर दो रहा है उसके लिए माफी मांगें कि वास्तक परार गूम रहा है इस पर बात नहीं हो देखे चार्ज उनको इनको पता चल जाएगा और इनको ही क्या पूरे देश को पता चल जाएगा जब चार सो पार का नारा मोदी जी ने दिया है और चार सो पार हम करके आएंगे तो इनका जवाब हम सेनके इनको जवाब अब गार अब की तब ती करके नाच रही थी चूड़िया मन्मुट ऐसे शब्दों के इस्तमाल मत करी सही शब्दों के इस्तमाल करी मतलब वह बता रही थी कि सेंडर कितना महेंगा है और आज की डेट में कितना महेंगा तब कहां चलेंगे और रही बाद 405 की 405 नहीं 400 हर रहे अब आपस पर लड़ाई नहीं करो आपस बढ़ाई मत करो मैं यह कहना चाहरी हूं वीजेपी वाले जो बोलना है कि 400 पार हम कर रहे हैं मोदी जी कहने 400 पार हम यह कहने अगर इतनी इमानदार पार्टी है तो यह बैलेट पेपर पर चुनाओ क्यों नहीं करा रही है हर बार एब्यम को आज जो चुनावायोग बैठा है वो चुनावायोग किसका है ठीक और कोई बोलेगा आप बोल चुके जो नहीं बोल पाया बोलेगा इदर भाया खड़े हो खड़े हो पीचे वाले बिया आगया हो बलू जिस तरह से कांग्रेश के लोग इस था कि महगाई की बात करें अगर यहीं महगाई की बाद अगले पांच साल तक रोट पी उतर कियो होते तो आज आ करके आज सिरेंगे दिखाने दिखाने कंग्रेश नहीं किया कांगरी तक मडिपूर से महराश्ड तक में पूचना चाहती हूँ कि आप बताईए धारतिय जन्ता पार्टी के मैनिफेस्टों में कही रोजगार है आपके जवाब आपको इनको बता दूंप इनको बता दूंगे इनको बता दो इन ने सिलंडर दिखाया जाकर चेक करिये एक जन्वरी 2014 बारा सो इकतालीस रूपया का सिलेंडर था आज आज को किन रूपय का है जब हमने सब्सक्राइब चारी करने का काम किया जिसका दो हदार चपिस नक हमारी सरकार बर रही है यह जूटे लोग बात करेंगे जिनोंने मैंनाई को उपर उठाया गलत तब जबागर होता है तो आप जोब जाप जिनाई करें लिडिया आप बोलिए ना उस डेट को तले लिटा गलत बोला उन्होंने कितने रुपय मिल ला था ना सबसडियी मिल लई थी यह कह रहा है सबसडीए के साथ था लेंग सबस्क्राइब करें लिए और इनके समय में तो बिदायक और सांसत की चिट्थी लिखवानी पड़ती ती के सिलेंडर के करेक्शन के लिए बोलो ख़लो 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 आरेंडी के परवक्ता ने जो बोला कि अनुप्लयमेंट का विपक्ष को करना चाहिए जब जहां किसी समय जब सिलेंडर सस्ता था कॉंग्रेस की सरकार में तब आईडी महंगा नहीं था तब वो भी सस्ता था जितने सिलेंडर के वज़े से घर जल रहे है उससे ज्यादा घर आईडी के वज़े से बॉम ब्लास्ट में जले है तो सिलेंडर घर नहीं जल रहे है चूले जल हूँ तो 14 से पहले मोदी जी भासण में क्यों कहते थे से लेंडर महंगा हुआ कि नहीं हुआ पेट्रोल महंगा हुआ कि नहीं हुआ तो क्या नरेंडर मोदी को उनके घरवालों ने कहा था और सुनो आपकी तो सरकार 80 रुपय की बात हो रही थी रेंगा चोधरी जी का वीडियो है आप देख लीजेगा अब बारास रुपय का सिलिंडर था उन्होंने पत्रकार को पूछा था कि क्या आम पब्लिक सिलिंडर यूज करती है क्या तो उस समय भी बारास होका था ऐसा कुछ नहीं कि अचानक से बढ़ गया हुआ सर हम पूछना चाह रहे हैं देश प्रदेश की क्रमचारी सिच्छक साठ से बाट साल से सेवा करता है उसको पुरानी पेंशन मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए करेंगें और पुछ लेता हुआ प्रेंगा जवाब देंगे प्रेंग का ओपिस अपके मैनिफेस्टों में क्यों नहीं है कि मैंने का कि हमाचल में हमारी सब्सक्राइब कुछ और कुछ रहा है कि मैंने इंकार नहीं किया है कि यह का है कि उस पर पूरी समित बनी रेगी और तो आपके मैनिफेस्टों में क्यों नहीं हो आपके मैनिफेस्टों में उन्चास पेस्टों माचल वाला पूछनीजिया पाहली कैबिनेट में एक लाग नौकरी देने का वज़गार के लाग सरकारी नौकरियां खटा कटा अब कहने दस किलो रशन पटापाट पटापाट यह वो लोग जिनके कि यह पंदा पाइग चलता था कांगरे सरकार में और आते थे पंदा पाइसा बसता था और मनुहान चींग से पूछा जाता क्यों मनमोहन जी दो दो कितना होता है तो मनमन के ते दो दो चार्ट होता कोई नहीं बजाएगा बे मतलब परेशान हो कोई ताली बीने बजाएगा सपा वाले साफ से पूछना है गोंती रिवर फ्रंट के नाम पर 1740 करोड रूपे लगे गोंती रिवर फ्रंट को बिख्षित किया गया साथ में नदी भारत की माता मानी जाती है नदियों को साफ क करना क्या हमारी जिम्मेदारी नहीं थी जब भाजपा की अस सरकार है साथ साल हो गए अभी तक क्या एक भी नदीयों को साफ नहीं किया जाना चाहिए तुम किस से सवाल पूछ भी जेपी से किसा बोनों से ठीक है और ब्यादर कोई बोल रहा है पीछे ठीक है जवाब भारत में नदियां साफ करने का सपना अटल ब्यारी बात पेई जी ने दिखाया था वो तो साफ किया नहीं दूसरे वाले जो आए प्रधान मंतरी भी अरे वो कह रहे साड़े सत्रा सो करोड का आपने गोमती रिवर फ्रेंट बनवा दिया अरे तो सामने देखो ना बना को पुल साफ है कि रिवर फंड का जो घोटाला उसकी फाइल CBI के पास पेंडिंग है और इस तीसरे कारकाल में रिवर फ्रंट के घुटाले बाज भी जेल जाएंगे लोग अखलेश यादो भी जाएंगे और इसके बार कोई बक्षा नहीं जाएगा अभी मुद्धे अभी मुद्धे अभी रिवर फिंद्धा नहीं मुद सकता है कि तो तोबना जीन फी तराम क्या कि दाराम का या जाहिकति रियु आपने नहीं करेंगे अपने बैटे कसम खाते हैं हम करेंगे इंफ इंश्तित हना पाइव करेंगे त्रहों सो के मिल गएए झाय रिखक मिल बंड नहीं प्रएवक पूर्द 덉न वाथ ऐख island's प्रदान मंत्री पूरे की नजर है और देश के परधान मंत्री जो चुनाओ चला है उनको याद आता यह आपकी दो भैसमसे बैस चुरा ले जाएंगे उनको दे देंगे मंगर सूत देंगे परधान मंत्री हैं वहाइस चोरी होना और भैस ले जाना दोनों अलगल मुक्ति भई कहां से क्या कंपेर कर रहे हो वह कह रहे हैं प्रधान मंत्री ने अगर दो भैस है तो एक भैस यह ले जाई है तो अगर संपतियों का वित्रण करेंगे तो जितनी संपतियों उसका वित्रण करेंगे जुमला फैलाने वाले लोगों को जनता ने पूरी तरह से निकार दिया है छे चरड के चुनाव के बाद इनकी हालट टाइट है और इसी लिए कभी बैस याद आती है तो कभी ठोटी याद आती है कहीं आदाए कि कमरा ले जाएंगे इस तरिके से कौग्रेस की प्रवक्ता नकली सेलेंडर लेकिए इनके सेलेंडर की घास निकल गई है इसी तरीके से चार जून को विपक्ष की गैस निकल जाएगी और ये विपक्ष में रहने लायक नहीं रहेंगे आप देखिये नकली सेलेंडर लेकर आए चंता को गुम्राह करने काम करते ही जोarlी के नेता हैं जो कह रहे थे चवन्नी हैं पलतेंगे नहीं लाधियों से प्केपी वालों ने मारा था अब बता है सारे चोर एक हो गए नितीज कुमार ने परधान मंत्री महोधी के लिए कहा था कि काला साफ है मैं उसका मुझ देखूंगा मर जाओंगा आद दोनों भाई यह तो क्यों कि उन्हों ने कहा कि हम ने कहा कि हम गड़ बंदन नहीं करेंगे हम इसलिए गड़ बंदन किये हैं कि आपको गुजरात भेज के दम लेंगे हैं कि अधियों कि जोड़ी एक मिट खड़े हो भिया खड़े हो क्या बोलों विपक्ष अपने नेता का नाम बता है किसको यह लोग प्रान मंत्री के लिए अरे लोग दूलावी है कोई मुझरा देखने वाला प्रदान मंत्री नहीं बनेगा और अब मेरा सवाल सुनिये सुनिये अभी आप लोग बैठिये मेरा सवाल यह है प्रदान मंत्री की आस्था में आप कहते हैं कि चुनावी उसमें डूपकी है राहूल गांधी मंदिर नहीं जाते अखलेश यादर जी मंदिर नहीं जाते उसका मीडिया का वरिज नहीं होता क्या है नहीं होता क्या उसको नहीं दिखाते तब होता है बोल।ud पूचिए माथूरा में बगवान कृष्ट का मंदिर बनवाएंगे कि नि बनवाएंगे यह तो यादो वंची आते हैं यहां तो मंदिर की डिवेट बहुत हीट हो गई है बहुत हीट है और यहां पर बहुत गर्मी भी है और यहां पर बहस में भी बहुत गर्मी है कन्या कुमारी में मंदिर में प्रदान मंत्री नरेंडर मोदी यह वहां क्या हो रहा आज रहा बताई है क्या हो रहा चल रहा जल्दी से छोटा साग अपडेट कि देखे समंदर का खिनारा है गौरव और तीनों समंदर का संगम होता है विवेका नंद यहां पर आप जानते कि धानवरत रहके गए हैं और यहां आज था संस्कृति संभिता और आज राजनीत का भी संगम हो रहा है दानवर्ति नरेंद्र मोदी अमन मंदर में मौझूद ह और फोड़ी देर बाद यह इसी विवेका नंद रॉक मेंबोरियल में पहुच जाएंगे और उनको देखने के लिए एक बहुत बड़ी तदाद में पब्लिक को देखिए कितनी बड़ी तदाद में हापर पब्लिक आई है और सब को सिर्फ इंतजार एक जलक अपने देश के प्रदानमंत्री को कोई फर्क नहीं बढ़ता कौन सी पार्टी उनका विरोध कर रही है किसके पेट में दर्द हो रहा है इसके विजुल्स आने चाहिए कि नहीं आने चाहिए प्रदानमंत्री को जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए लोग इस बात से खुश है कि परव मैं अपडेट दे देती हूँ प्रधान मंतरी मैंने देखा कि किस तरीके से सीडिया चड़ते वे अंदर प्रवेश कर चुके हैं और ध्यान मंदपम में ही अब वो ध्यान की जो पूरी प्रक्रिया है उसकी शुरुवात करने वाले हैं पांच मिनट हो चुके हैं जब हमने देखा कि किस तरीके से प्रधान मंतरी अंदर जा चुके हैं और अंदर जाते हुए मैंने देखा कि किस तरीके से धार्मिक वेश भूशा में क्योंकि मंदर में भी जाहिर सी बात है आपकी एक परंपरा के मुताबिक वेश भूशा होती ह जो पहन कर यह आप जा सकते हैं तो शौल ओड़ते वे सफेद रंग की वो जो उन्होंने एक जो पारंपर एक वेश भूशा है वो पहनी हुई है और जिसकी तस्वीर आपने मंदर में उनकी दर्शन करते वे देखी और वही पहनते वे प्रधानमंत्री अब सीधा ध्यान के लिए अंदर जा चुके हैं क्योंकि यह पूरा परिसर भी अगर आपको दिखाओं तो पहले बहुत सारी सीडियां है और यहां सीडियां चड़ते वे हमने खुद देखा प्रधानमंत्री को जो अंदर जा चुके हैं और ध्यान मंदपम अंदर जो बना हुआ है वही पर प श्रणा वहीछ पर लोग क्या कि रहे हैं अब की बार मंदीर से 400 बताएं देखिये हमारी सरकार ने जो गरीब कल्यान का काम किया है पहली बार आजादी के बाद अगर लोगों को मकान मिला है सोचाल है मिला उज्णा गाइस का कनेक्शन मिला है उश्मान कार्ट मिला है तो हमारी सरकार में मिला है जंदन का खाता खुला है तो हमारी सरकार में खुला है और उत्तरप्रदेश में किया आप कह रही मंदित से 400 पार सवाल यह है पुर्धान मंत्री मंदिर जाए तो दिक्कत राहूल गांदी मंदिर जाए तो दिक्कत नहीं देखे मैं इन से पूछना चाहती है तो अधार इसमें जनगणना क्यों नहीं हुई यह गरीवी कि पुछार पूछना की थी कि नहीं की थी हमने उसको टीवी पर दिखाया था कि नहीं दिखाया था देखे अब यहीं बात है आप राहूल गांदी के जब हम दिखाते हैं तो सही है प्रदान मंत्री कर दिखा रहे है तो उसको आप लोग कह रहे है कि चुनाव में प्रचार कर रहे हैं ऐसा कियों बताइए क्यों प्रचार में आप किसी को फोकस नहीं कर सकते वागेंस ay ran को जलिए जनतानी का लिया आप देस कोड़े तया बताएगी बताएगे किसे आप लोग를 हो ये कड़skर United के जंट ने थाना है था झाल चार जून को चार बज़े चार सो पार हो ना है और जून को 400 फार खो ना है अवाज ना रही आप मजे उ onze सो बढ़ाइब Nagष आप क्या बोल रहें क्यों होगा चार्जुंग घार्सोफार देखें ये देश है और इसी मुनियों का देस ये देश है मोर्च यहां फार देख रही है मैं पड़ा लखा नोजवानू उसी तरीके की बात करूंगा जबनी तहजीव लगनों की बोलने दिजे तो मैं अब बोली रहे हैं तो मैं यह बोल ला हूँ कि जैसे जितने भी सरकारी विवाग है जर्में आठ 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 आजार सोला सोला जार की प्राइवेट नौकरियां ब है भारत मेरा जो है यह इंडिया गठ बंदन से जानना चाहता हूं कि आप लोग सब लोग मिल गठ बंदन किये हैं चार जून के बाद क्या टना टन और खटा खट मतलब सरकार बनाने के लिए आपस में लड़ेंगे आपकी जनता के जिनवाग वादा किये उनको पूरा करे मैं यहां पर जो सत्ताधर की पार्टी के लोग खड़ें इंसे मैं पूछना चाहता हूं क्या चार जून को इनकी सरकार बनेगी क्या पुरानी पेंसन करमचारियों को देंगे निजी करन खतम कराएंगे ठीक है और कोई भिया इदर खटा खटा क्या बोल रहे हूं जल्दी धरम के नाम पर जो राजनीत करते हैं इससे 400 बिल्कुल नहीं होगा लेकिन गाय काटने वाली जिस कंपनी से इन्हों करोड़ों चंदा लिया उसे गवहत्या के पाप लगेगा उससे 400 हार जरूर होगी इनकी 400 हार बोलिए सर रभाशाब चार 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 जुन इन्हों ने कहा कि गाय को काटा गया है गाय को नहीं काटा गया है वो भैस का चंदा वसूला गया है ये लोग गलत बोल रहे कि गाय के लिए वसूला गया है गलत बोल रहे है बोलो मैं मेडिकल लाइन से विलॉंग करता हूं और मैं आठ में दस में से आठ सर्जिनिया लेकिन एक मुद्दा जो है जहां पर आप लोग शायत कमजोर पढ़ जाते हैं वो है राश्ट्रवाद जहां पर बात आती है कि प्रदान मंत्री हिंदू उर्दय समराथ है वहां पर अरे उनको बोलने दीजे अरे पाकिस्तान का मत्रमें नहीं दीजे जल्दी चुनाओ जब होता है चुनावी महापार्व तो भग्वान जनता होती है इंडिया गडबंदन जनता के पास जा रहा है जबाद दूबर जिनकों मंदित जाएंगे वह मंदित जाएंगे ठीखावा करने के लिए पाकिस्तान के पक्ष में खड़ा है और सुनिये सर्जिकल श् मैं यह बोलना चाहता हूँ कि कांग्रेस के बनाए हुए स्पूलों में ओटिंग होगी मोदी जी के बनाए हुए सोचा लेने क्या होगा ओके एक मिन अब लास्प्रेंगा में पास समय कम है प्रेंगा चार जून को अगर इंडिया गडबंदन की सरकार बनी तो आपको आप लोगों का थैंक्यू आप लोगों का थैंक्यू आप लोग बहुत अच्छा बोले लखने वाले थैंक्यू है